अर्यू आप लोगों का मया ग्राफिक्स में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है कोरल रो में आप फॉंड का साइस क्या है कीबूर से कैसे आप इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं उसके बरह में बताने जा रहा हूं इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बतायाता की करसर के साथ प्रॉपर्टी बार में जो आप्शन है उसको आप कैसे ला सकते है उसके बरह में बतायाता मैंने अब इदिको इदर के है tools में आता हूँ, tools में आके option में आना है, option में आके इदर customization करके है इसमें आता हूँ so customization में आने के बाद इदर के है आपको commands में आना है अब इदर के है फाइल है, तो अभी मैं इदर click करके इसको क्या करता हूँ भी Text में आ जाता हूँ मैं, इधर कहा है, Text करके इसमें आता हूँ Text में आने के बाद आपको क्या करना है, इधर इसको तुलगा स्क्रोल कर लेता हूँ मैं So इसमें आप क्या करो, Font Size Increase or Decrease करके इधर है तो अभी दिखो font size decrease है, decrease करने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ इदर shortcut की tab में आता हूँ, इसमें आने के बाद अभी दिखो इसमें क्या है, current shortcut की already इसमें है, तो अभी मैं क्या करता हूँ, एक नया shortcut देता हूँ मैं, new shortcut की मैं क्या करता हूँ, अभी दर इसको font size को अगर increase करना है तो इसको select करता हूँ, select करके इधर new shortcut के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, full point देता हूँ यहनि greater का sign मैंने प्रेस किया है, full point दिया है, अभी assign करता हूँ, assign करके इसको क्या है, okay बोलता हूँ मैं, अभी इदर क्या है, कुछ type कर लेता हूँ मैं, इदर देखो, इदर click करके, इदर type करता हूँ मैं, अभी इसको क्या है, तो अभी इसको क्या है, तो आपको क्या करना है, full point प्रेस करना है, तो देखो भी यह क्या हो रहा है, एक एक font क्या है, increase हो रहा है, इदर आपको यह दिख रहा है, देखो भी 41, 42, ऐसे increase हो रहा है, अगर समझो इसको आपको छोटा करना है, तो आपको क्य करना है कॉमा प्रेस करना है एनी less than का sign है इसको प्रेस करना है तो देखो भी यह क्या हो रहा है ऐसे font क्या है छोटा हो रहा है इस तरह क्या है आप कीबूर्ड का shortcut आप create कर सकते हैं अगर यह करते हो तो आपको कुछ doubts वगएरा है तो मुझे comment box में comment किजिएगा हमारे साथ को subscribe करने के लिए आप लोगों का धन्यवाग